हे फ्रेंड्स, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Vedanta के बारे में। Vedanta में देखिए रेटिंग में अपग्रेडेशन हुआ है, इसका देख लेते हैं। तो अगर हम देखें तो जो हमारी क्रिसिल है, क्रिसिल ने इसको ए वन प्लस रेटिंग दी है। आप देखेंगे टोटल बैंक लोन फैसिलिटी में जो है, जो बावन हज़ार नौ सौ इकतीस करोड़ की थी, ये हो गई है तिरपन हज़ार सात सौ पचपन करोड़ की इन्होंने कर दी है। और लॉन्ग टर्म की अगर रेटिंग देखें तो स्टेबल रखी है ए ए पर, और शॉर्ट टर्म देखें तो इसको कर दिया है इसने बढ़ाकर ए वन प्लस। तो कंपनी में रेटिंग तो एक अच्छी दिखाई ही देती है, साथ ही साथ कुछ नई खबरें भी हैं, बहुत अच्छी खबरें, देख लेते हैं उनको। तो देखिए जो हमारी Vedanta है, ये डाउ जोन्स स्टेबिलिटी में जो इमर्जिंग मार्केट है, इसके इंडेक्स में 111 कंपनी है और इस 111 कंपनी में हमारी Vedanta भी शामिल हुई है। और Vedanta अगर हम देखें तो ये ग्लोबली हमारी सिक्स्थ पोजीशन पर आती है। इतनी बड़ी ये कंपनी हो चुकी है। यहाँ आप देखेंगे तो सिक्स्थ पोजीशन पर हमारी ये ग्लोबली आ रही है Vedanta, और इन फ्यूचर बहुत ही अच्छे अच्छे ये काम कर रही है, बहुत ही बड़े सेगमेंट्स में काम करने के लिए जा रही है। तो बहुत बड़ा इसका फ्यूचर, बहुत अच्छा फ्यूचर है इसका। इसने अभी हमारा जो गोवा है, गोवा में भी एक माइनिंग ब्लॉक जीता था, जहाँ पर कि चौरासी पॉइंट नाइन टू बिलियन टन्स का भंडार है। यहाँ पर इसने ये लोहे की खदान है, इसको इसने बिड जीत ली थी यहाँ पर। ये हम आपको पहले ही बता चुके हैं। और अब बात कर लेते हैं इसके Dividend से रिगार्डिंग। तो देखिए अगर हम देखें तो Vedanta ने पिछले साल 2022 में चार बार हमें Dividend दिया है। आप इसको देखेंगे तो ये रिसेंटली भी साढ़े सत्रह रुपये का Dividend इसने दिया है हमें। और देखिए उनतीस नवंबर को, और हम अगर पूरे साल की बात करें तो चार बार, मतलब औसतन हर तीन महीने में इसने Dividend दिया है हमें, और अच्छा Dividend दिया है। टोटल कुल मिलाकर इक्यासी रुपये पचास पैसे का इसने Dividend दिया है। और पहला अगर Dividend हम देखें तो फरवरी में इसने दिया था, ये फरवरी में लॉन्च किया, अनाउंस किया था, और मार्च में इसको इन्होंने दिया था। तो फरवरी में हमें फिर से एक Dividend देखने को मिल सकता है जब कंपनी का रिजल्ट आएगा। और इस बार, इस बार जो है इससे भी अच्छा Dividend होगा, क्योंकि सत्रह रुपये पचास पैसे में जो है सिर्फ आधा ही रिजर्व इसने Dividend में बांटा था। तो सत्रह रुपये पचास पैसे तो ये हुआ, और बाकी जो रहेगा तेरह चौदह रुपये, मतलब तीस रुपये के आसपास हमें Dividend पहली बार देखने को मिल सकता है मार्च में, फरवरी या मार्च में। और पूरे साल की अगर बात करें तो इस बार Dividend सौ रुपये के आसपास जा सकता है। तो बहुत अच्छे टारगेट कंपनी के होने वाले हैं। Dividend तो अच्छा देती ही है कंपनी, बाईस पॉइंट चार परसेंट का इसका Dividend यील्ड है बना हुआ।
इसे दोस्तों Share market में Dividend का बादशाह भी कहा जाता है। शेयर देखिए, शेयर का प्राइस भी इसमें ऊपर बढ़ता रहता है हमेशा और Dividend भी ये हमेशा देती रहती है कंपनी। देखिए 2022 में इसने 4500 परसेंट यानी कि पैंतालीस रुपये का Dividend इसने दिया था जब ये 308 पे था, और आज भी ये 308 रुपये पर है और अच्छा Dividend ये देगी इन फ्यूचर। और अगर हम देखें तो बहुत अच्छा Dividend पिछले पाँच सालों से दे रही है। तो दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।